सफल बने समर्थ बने पावन बने जिवन मीठी मुरली सुनके पाए सुख सघन आज का चिंतन आज का चिंतन आज का चिंतन ओम शांती गोड़मी स्नेह का सागर शिवावा जनम जनम का विकर्म बिनाश करने वाले सर्व शक्रिवान बाबा आज हम बच्चों को कह रहे हैं तुम्हें अभी नया जीवन मिला है पुराने जीवन बदल गया है नया साल है नया वर्स है तो हमारा नया जीवन भी मिला संगमी पर बावगते क्योंकि तुम अब इश्वरिय संतान बने हो तुम्हारी प्रीत एक बाव से है आज बावा हम बच्चों को पूछ रहे हैं ब्रामण जो देपता बनने वाले हैं उनकी मुख्य निशानी क्या होगी बावगते वो ब्रह्मा की मुख्य बंग्षावली ब्रामण सभी एक मत वाले होंगे उनमें कभी मत भैद नहीं हो सकता आपस में फुट नहीं पड़ सकती लोकिक में जो ब्रामण कहलाते उनमें तो अनेक मत होती है कोई अपने को पुष करणी कहलाते कोई सारसिद्ध तुम ब्राम्हने एक बाप की मत से देवता बनते हो बाबा केते हैं देवताओं में कभी फुट नहीं पड़ती आज बाबा ने बहुत प्यारा सा गीति याद किये हैं जिस दिन से मिले तुम हम जिस दिन से मिले तुम हम ने अदिन लगे ने रात लगे रे ने ने लगे पुन हम जिस दिन से मिले तुम हम ने प्रीत लगे ने अगीत लगे रे बावा कहते हैं जब जीव आत्माएं और परमात्मा अत्वा बच्चे और बाप मिलते हैं तो नई प्रीत हो जाती है क्योंकि और संग प्रीत तूड जाती है बावा कहते हैं जिसे कन्या की पहले तो पियर घर से प्रीत होती है असगाई होने से नई प्रीत जूड़ती है उनके लिए सारा ससुर घर नया होता है नई दुनिया की नई प्रीत जूड़ती है तो सारे नई परिवार से प्रीत जू ये सुन्दर मिला है नया ये घर नया ये समन नया तुम जानते हो हमें ब्रम्हा कुमार और ब्रम्हा कुमारिया शुद्र कुमार और शुद्र कुमारिया अब नहीं है क्योंकि बावा का ग्यान मिला जीवन शुद्ध धारणाई धारण की है आपस में कितना लव है क्योंकि यो हो गए इश्वर य शंता इश्वर तो है निराकार उनके साथ लब तो साकार में चाहिए न निराकार को कैसे लव करेंगे लह नहीं होता आत्मा और परमात्मा जब साकार में मिले तब लव हो निराकार रुप में भल गाते रहते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे तुम आओ तो तुम्हारी कृपा से हमको सुख गनेरे मिले पतित पावन आओ गाते हैं न बरबर भारत महान था तो अथा सुख था वह गते हैं उसका नाम ही था सुख दाम यह है दुख दाम और जहां आत्मा ही रहती है वह है शांतिदाम बहां तो आत्मा ही पवित्र ही रहती है अब पवित्र कोई आत्मा रहने ही सकती तुमको बाप मिला है तो निया जीवन मिला है पुराना जीवन बदल गया अब निया जीवन बावा निया साल में सब कुछ निया निया वरदान सब कुछ हम बच्चों को दे रहे हैं तो निया जीवन निया घर सब कुछ निया तो सुख भी निया पूरा सतिग में संपुर्ण सुख मिलता है भगते हम आत्माएं भी परमधाम में रहने वाले प्रम्पिता प्रमात्मा के बच्चे थे ये स्मृति रेन जी घर तो हम सब का वही है घर भी सब को याद है कोई मरता है तो कहते हैं फलाना पार निर्वान गया वो है माणिसे परिस्थान सूरिय चांद की जहां गम नहीं हम वहां के रहवासी हैं अब बाबा को याद करते रहते हैं जब बाप आते हैं तो नहीं बाते हैं फिर से सुनाते हैं मनिस इस ड्रामा को जान जाए तो बोले हम जो कदम उठाते हैं सेकंड वाई सेकंड नया है बहत का ड्रामा फिर ता रहता है तो बाप आकर नहीं बाते सुनाते हैं तुम बच्चे को त्रिकालधर्शी त्रिनत्री बना रहा हूँ बाबा हम बच्चे को कितना उँच उठा रहे हैं कितना स्रेष्ट ग्यान दे रहे हैं बागते तुम त्रिलोकी के मालिक ही नहीं बनते हो बाब ब्रमान के मालिक हैं तो तिरी लोगी का भी मालिक है ना क्योंकि तीनों ही लोग का नलेज देते है तुम विश्यो के मालिक महारा जा महारा नी बनते हो तिरी लोगी नहीं तिरी लोगी अर्था तीनों लोगों को जाना जाता है मालिक तो एक लोग मन सुर्का बनते हो तो यह है नही नही बातें जो कभी न सुना था न कभी सुना सकता कोई बावा के बच्चे बनते ही हो बरसा लेने के लिए कोई कभी यह समझाना बड़ा सहजे अगर पूछो भगवान से तुम्हारा क्या संबन्द है भगवान से तुमने क्या पाया जो इतना भगवान को याद करते हो तुम्हारी यहाए इस्षुरिय संप्रदाई परन्तु जो इस्षुरिय संतान बनकर फिर इस्षुर को फारकती दे देते हैं वो फिर आसुरिय संप्रदाई बन पड़ते हैं एक बारी बावा ने कहा एक बारी मम्मा बावा कहा प्रजापिता ब्रह्मा तो मश्यूर है ना शिब बावा भी नामी ग्रामी है आत्मा कहती है गौड फादर बाप केते हैं मैं पहले पहले प्रजापिता ब्रह्मा को एडप्ट करता हूं बाब केते हैं यहां तो एक को ही बहुत फिचस बना देते हैं यहां बहुत हो के नाम राधा कृष्ण है परन्तो समस्ते थोड़ी है राधा कृष्ण तो स्वरक के फर्स्ट प्रिंस का नाम है हम तो पती थे हम कैसे यह नाम रख सकते हैं तो शिबाव यह नई नई बाते सुनाते नई दुनिया के लिए यह नई बाते नई आग्यान है बाप केते हमने ही कलब पहले भी नई बाते सुनाई थी अब फिर सुना रहे हैं तुम अभी सुन रहे हो तुम देवी देपता बन जाएंगे तो फिर यह ग्यान खलास हो जाएगा इतनी उंची पढ़ाई है यह भी गाया हुआ है आश्रियवत अपने बाप के बननती सुननती और उको सुना बनती फिर भी यह अहमाया भागनती हो जाते फिर किसको यह कहे भी नहीं सकते कि वीके के पास चलो यह भी ड्रामा में नून दे नॉतिंग नहीं बागते ड्रामा में अगर कोई कुछ हो जाता है तो उसमें नॉतिंग नहीं समझना है ना कि उसमें अटक जाना है यहां तो ब्रहमा के बच्चे ब्राम्हन ही ब्राम्हन है और कोई फूट इसमें पढ़ती नहीं दूसरे ब्राम्हन में फूट पढ़ती है इनमें नहीं ना कभी देवताओं में फूट पढ़ती है सूर्य बंक्सी सब सूर्य बंक्सी मतवेद की बात ही नहीं है फूट में कितना नुकसान होता है तो बाप से तुम यह नही नही बाते सुनते हो न कोई गीत नहीं गाते हैं नौलेज देते हैं, ने ब्रकार के, सारे स्रिष्टी चक्र के नौलेज देते हैं, भागते इनको धारण करनी है, ऐसा जो बाप, टीचर, गुरु कितना प्यारा है, उनको फारगती दे पढ़ाई, थोड़ी छोड़ दिनी चाहिए, पढ़ाई छोड़ी गया बाप को श्टूडेंट नहीं तो बच्चे भी नहीं, बाप को छोड़ा गया, बरसा को गुमाया, पतित पावन तो बाप एक ही है, बाप कहते हैं, अब कयामत का समय है, सब को बाप फज़ जाना है, इसा आप किताब चुक्त कर, भागते हैं, सोना आग में डालते हैं, तो प्योर ह हो जाता है, अब आग तो सारी दुनिया को लगनी है, परन्तु इस आग में पावन नहीं हो सकेंगे, इसमें योगबल की बात है, बो बाली आग नहीं, फिर सजाए खाकर सरी छोड़ेंगे, हिसाब किताब चुक्त होगा, पाप का हिसाब किताब चुक्त कर, फिर पावन हो कर बापस जानाएं अपने प्यारा सा घर परमधाँ फिर नहीं दुनिया में आएंगे बच्चों के सिवाय तो कोई बता ना सके आत्मा बता सकती है कि आओ तो हम आपको शिवावा का एकविसन बताएं येश बावा के बच्चे ही बता सकते हैं रावन के बच्चे नहीं क्योंकि बाबा परमात्मन निराकार है वो ब्रह्मातन में आकर हम बच्चों को ग्यान दिये हैं कि कैसे हम पुरुशार्थ करें और सब्चीग में जाने के लिए क्या क्या करना चाहिए तो बाबा से छुटने के लिए योगबल से पूराने सब हिसाब किताब चुक्त करने हैं आज बाबा हम बच्चे को बरदान दे रहे हैं ट्रश्टीपन की स्मर्ति से निमीत समझ हर कारिय करने वाले डवल लाइट बाबा निमीत पन का भाव बोज को सहज खतम कर देता है मेरी जिम्मेबारी है मेरे को ही संबालना है मेरे को ही सोचना है तो बोज होता है जिम्मेबारी बाब की है और बाबने ट्रश्टी अर्था पनिमीत बनाया है इस समर्ति से डवल लाइट वन उड़ती का लागा अनभव करते रहो जहां मेरा है वहां बोज है इसलिए कभी किसी भी कार्य में जब बोज मेसुस हो तो चेक करो कि कहीं गलती तो मेरे से नहीं हो जाता है कि कहीं गलती से तेरे के बज़ाए मेरा तो नहीं कहते इसलिए बावाज स्लोगान दे रहे हम बच्चे को हर बोल में आत्मिक भाव और शुभावना हो तो कोई भी बोल वेर्थ नहीं जा सकता तो मुरली को और गहरी जिती से चिंतन करते हुए आज हमें सोमन लेना है कि मैं संपून डवल लाइट, संपून फरिष्टा जो संगसार की कल्यान के लिए मेरा जनम हुआ है मैं सब की कल्यान करने वाली आत्मा हूँ मुरली को और गहरी जिती से चिंतन करते हुए निरंतर सर्व शक्तिवान बावा की याद में रहना है उनकी छत्र छाय के नीचे जैसे बावा की किरने मुझ पर पढ़ रही है मैं आत्मा पावन बनती जा रही हूँ मुस्कुराते रहिए आगे वड़ते रहिए पुरिशार करते रहिए खुश रहें स्वस्त रहें मस्त रहें ओम शान्ती